हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आपकी, आपका नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट है नंबर तीन, जो कि आपके क्वेश्चन आंसर है पिस्टन और इससे रिलेटेड। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, अगर आपको ये क्वेश्चन अगर ठीक लगे, अच्छे लगे, ऐसे ही क्वेश्चन और दो तीन प्रैक्टिस सेट और करवाए जाए, अगर इसमें से कुछ क्वेश्चन आपके आ जाए तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ। और इनकी पीडीएफ लेने के लिए हमारे डिस्क whatsapp group को ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पिस्टन स्ट्रोक का माप किस प्रकार से लिया जाता है? तो पिस्टन स्ट्रोक का माप आपका ऑप्शन नंबर सी ठीक रहेगा, टीडीसी और बीडीसी के बीच की दूरी से आपका पिस्टन स्ट्रोक का माप लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। टीडीसी और बीडीसी को कहते हैं top dead centre and bottom dead centre. तो ये फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। नंबर टू क्वेश्चन होता है, किस स्ट्रोक के दौरान इंजन के सिलेंडर, इंजन के सिलेंडर में हवा प्रवेश करती है? तो आपका ये क्वेश्चन आएगा, आंसर आएगा इसका सक्शन के दौरान इंजन के सिलेंडर में हवा प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्ड, एक डीजल इंजन में वाहन में टर्बो कंप्रेसर को वायु इनलेट कहाँ से जुड़ा रहता है? तो आपका ये क्वेश्चन है, एक डीजल इंजन वाहन में टर्बो कंप्रेसर का वायु इनलेट कहाँ जुड़ा होता है? तो ये आप सबको पता है, इनलेट मैनिफोल्ड के अंदर जुड़ा होता है, जहाँ से आपकी धुआँ बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका चार नंबर, इंजन का सही सही साइकिल ऑपरेशन बताए। तो आपका इंजन का सही साइकिल ऑपरेशन है कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डीजल इंजन में सक्शन स्ट्रोक के समय पिस्टन निम्न को ग्रहण करता है। तो डीजल इंजन में सक्शन के समय डीजल सिर्फ, पिस्टन सिर्फ केवल शुद्ध वायु को ग्रहण करता है। तो आपका नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन है, सिंगल सिलेंडर दो स्ट्रोक साइकिल इंजन प्रति मिनट एक हज़ार चक्रों पर घूमता है, यदि प्रति मिनट पावर स्ट्रोक कितनी होती है? तो आपका इसका आंसर आपको बताना है कितनी होती है। तो ये सिक्स का बी, पाँच सौ होती है आपकी प्रति minute power stroke. Next question आपका सातवां, एक इंजन में टर्बो सुपरचार्जर लगाने पर कितने प्रतिशत अधिक पावर मिल जाती है? तो आपकी बीस से तीस प्रतिशत पावर अधिक मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपका एट नंबर क्वेश्चन, सक्शन स्ट्रोक में स्पार्क इग्निशन, नीचे कर लेते हैं। सक्शन स्ट्रोक में स्पार्क इग्निशन इंजन में खींचा गया कौन सा चार्ज होता है? तो आपको ये हवा पेट्रोल का मिश्रण होता है जो आपके स्पार्क इग्निशन इंजन में खींचा गया चार्ज है। नेक्स्ट क्वेश्चन नौवां नंबर का क्वेश्चन आपका देख लेते हैं। डीजल इंजन में कंप्रेशन स्ट्रोक में टीडीसी से कितने डिग्री पहले फ्यूल इंजेक्शन शुरू होता है? तो आपका ये 10 डिग्री से पहले फ्यूल इंजेक्शन शुरू होते हैं। दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन आपके बिल्कुल राजस्थान हाईकोर्ट में ड्राइव रिलेटेड क्वेश्चन जो आपके आएंगे वो इस प्रकार से ही आएंगे, तो आप इनकी ज़रूर तैयारी करके जाएं। टू स्ट्रोक इंजन में ट्रांसफ़र पोर्ट कहाँ बनी होती है? तो टू स्ट्रोक इंजन में आपके ट्रांसफ़र पोर्ट बनी होती है सिलेंडर दीवारों पर। नेक्स्ट आपका इलेवन नंबर क्वेश्चन होता है, डीजल इंजन में कंप्रेशन के पश्चात कंप्रेशन में हवा का तापमान कितना रखा जाता है? तो आपका ये रखा जाता है 600 डिग्री से 800 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन आपका, यदि फोर स्ट्रोक इंजन प्रति मिनट 800 चक्करों पर चलता है तो वह प्रति मिनट पावर स्ट्रोक की संख्या कितनी होगी? तो आपका आंसर आएगा इसका सही 400 रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टीन नंबर क्वेश्चन, टर्बोचार्जर की टरबाइन में कौन सी गैस घुमाई जाती है? टर्बोचार्जर की टरबाइन में कौन सी गैस घुमाई जाती है? तो आपको ये आंसर बताना है। तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के एग्जॉस्ट गैस में। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन आपका, डीजल इंजन में कितना कंप्रेसर प्रेशर होता है? तो इसका आंसर आपको साढ़े तीन सौ से पाँच सौ पचास पाउंड प्रति स्क्वायर इंच होता है। और इसमें ये मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, फोर सिलेंडर गाड़ी का आपको फायरिंग ऑर्डर बताना है। फोर सिलेंडर गाड़ी का फायरिंग ऑर्डर कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर किसी को पता हो तो। फोर सिलेंडर, छः सिलेंडर दोनों की बताएं, सिक्स सिलेंडर भी का भी बताएं। तो ये क्वेश्चन भी आपको ज़रूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन, डीजल इंजन में कितनी कंप्रेशन रेशियो होती है? डीजल इंजन में कितनी कंप्रेशन रेशियो होती है? तो आपकी ये होती है सोलह रेशियो एक से बाईस रेशियो एक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सीसी से क्या मतलब होता है? आप बोलते हैं जैसे सौ सीसी का इंजन है इसका, तो उस सीसी से क्या मतलब होता है? तो ये सीसी की फुल फॉर्म है आपकी क्यूबिक सेंटीमीटर।
सत्रहवा क्वेश्चन है, सारे सिलेंडर के कुल आयतन को क्या कहते हैं? तो इंजन डिसप्लेसमेंट कहते हैं इसको, सारे सिलेंडर को। एटीन क्वेश्चन है आपका, two stroke petrol two stroke petrol के, पेट्रोल इंजन के पिस्टन निम्न में से किस टाइप के होते हैं? तो ये डिफ्लेक्टर टाइप के होते हैं आपके ये टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन के पिस्टन। इंजन की उष्मा, नाइनटीन क्वेश्चन आपका, इंजन की उष्मा ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है आपकी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्रैंकशाफ्ट के कितने चक्रों पर स्ट्रोक में रोक पावर स्ट्रोक होता है? बीसवा क्वेश्चन आप देखते हैं, क्रैंकशाफ्ट के कितने चक्रों में स्ट्रोक पर स्ट्रोक में रोक पावर स्ट्रोक होता है? तो आपका इसका आंसर सही होगा दो चक्कर। यदि पार्किंग ब्रेक लाइट डैशबोर्ड में होती है तो वह क्या दर्शाती है? अगर कोई लाइट डैशबोर्ड में चस रही है तो वो किस प्रकार का अंदेशा दे रही है आपको? तो सबको बताया कि ब्रेक लगी हुई है, अगर वो लगी हुई दिखा रही है लाइट। गाड़ी के द्वारा पूरी की गई दूरी को कौन सा मीटर दर्शाता है? गाड़ी ने इतनी दूरी तय की है तो इसको कौन सा दिखाता है? तो आपको ये स्पीडोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाड़ी द्वारा आरंभ करके गंतव्य स्थान पर कुल कितनी दूरी तय की गई, इसकी जानकारी किस मीटर में मिलती है? तो इसका आंसर आप देख सकते हैं ड्रिप मीटर। चलते इंजन के चक्कर मिनट में कौन सा मीटर शो करता है? चलते इंजन के चक्कर मिनट कौन सा मीटर शो करता है? तो आपका ये टैकोमीटर शो करता है। चलती गाड़ी की गति कौन सा मीटर दिखाता है? तो चलती गाड़ी आपकी स्पीको मीटर दिखाता है। तो ये टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है तो जो मैं आपसे करवाया है। अगर ऐसे ही क्वेश्चन और करवाने हैं तो मैं एक दिन में दो प्रैक्टिस सेट भी आपको अवेलेबल करवाऊंगा, लेकिन आप पहले कमेंट करके बताएं अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आपको सही लगते हैं या करवाने चाहिए, क्योंकि बिल्कुल ड्राइवर रिलेटेड सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन रिपीट होंगे आपके सिलेबस में। तो अगर वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तेईस जनवरी का आपका पेपर है, एग्जाम की बिल्कुल अपनी तैयारी करें ज़ोरों शोरों से। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, धन्यवाद दोस्तों।